हेलो बच्चों, इस चैप्टर को आगे बढ़ाते हुए जो अगला टॉपिक मैं डिस्कस करूँगा उसका नाम है रिडॉक्स अभिक्रियाओं के प्रकार। रिडॉक्स अभिक्रियाओं के प्रकार इस टॉपिक से पहले हम लोग ऑक्सीकरण अवस्थाओं के बारे में बहुत कुछ सीख चुके हैं। ऑक्सीकरण अवस्था हमें निकालना आता है और ऑक्सीकरण अवस्था के अनुप्रयोग भी हमने सीख लिए हैं। अब हमें रिडॉक्स अभिक्रियाओं पर आना है और इनके प्रकार की, इनके टाइप्स की स्टडी करनी है। ये जो रिडॉक्स अभिक्रियाएँ होती हैं ये ओवरऑल तीन प्रकार की होती है और उसमें से जो फर्स्ट अभिक्रिया है उसका नाम है अंतरा अणुक रिडॉक्स अभिक्रिया। क्या नाम है इसका? अंतरा अणुक रिडॉक्स अभिक्रिया। इसका डेफिनेशन मैं एक बार रीड करूँगा कि अभिक्रिया में यदि अलग-अलग स्पीशीज में ऑक्सीकरण व अपचयन संपन्न होता है तब अभिक्रिया अंतरा अणुक रिडॉक्स अभिक्रिया कहलाती है। मैं वापस पढ़ रहा हूं इसे। अभिक्रिया में यदि अलग-अलग स्पीशीज में ऑक्सीकरण व अपचयन संपन्न होता है, क्या समझ में आया बेटा यहां पर कि स्पीशीज यहां पर क्या होगी, अलग-अलग होगी, दो स्पीशीज होंगी, एक में तो क्या होगा ऑक्सीकरण और दूसरे में क्या होगा अपचयन होगा, तब अभिक्रिया अंतराणुक रिडॉक्स अभिक्रिया कहलाती है। वैसे इसके नाम से समझ में आ रहा है बेटा, अंतरा अणुक मतलब दो अलग-अलग स्पीशीज होंगी। स्पीशीज से हमारा मतलब यहां पर आयन भी हो सकता है, परमाणु भी हो सकता है और वो अणु भी हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है, मतलब दो स्पीशीज होना आवश्यक है, एक, एक में तो ऑक्सीकरण होगा और दूसरे में अपचयन होगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे रिएक्शन लिखा हुआ है कि S N C L two plus F E C L three gives S N C L four plus F E C L two, ये अभिक्रिया सामने लिखी हुई है। अगर आप इस अभिक्रिया को देखेंगे तो यहां पर ये जो टिन है, मतलब जो एस एन है, इसकी ऑक्सीकरण अवस्था अगर आप निकालेंगे तो बेटा वो प्लस टू आएगा। कितना आएगा वो? प्लस टू, और वो जो टिन है वह प्लस फोर ऑक्सीकरण अवस्था में परिवर्तित हो रहा है। एक्स मेथड आपको पता है, अगर यहाँ एक्स एन का ऑक्सीकरण अवस्था निकालोगे तो प्लस टू आएगा और वो प्लस फोर में परिवर्तित हुआ, मतलब एस एन प्लस टू का एस एन प्लस फोर में परिवर्तन, मतलब क्या हुआ? ऑक्सीकरण। बात आती है यहां पर फेरिक क्लोराइड, इस F E C L three में आयरन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस थ्री है और प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था में परिवर्तित हो रही है। अगर प्लस थ्री प्लस टू में परिवर्तित हुई, F E plus three F E plus two में परिवर्तित हुआ, मतलब क्या हुआ बेटा यहां पर अपचयन हुआ। तो पक्की बात है ये एक रेडॉक्स अभिक्रिया तो है, लेकिन ये जो रेडॉक्स अभिक्रिया है इसको हम लोग अंतराणुक रेडॉक्स अभिक्रिया कहेंगे, क्योंकि यहां पर दो अलग-अलग स्पीशीज में से एक में तो ऑक्सीकरण हुआ और दूसरे में यहां पर अपचयन हुआ, इसलिए इस अभिक्रिया को हम बोलते हैं अंतराणुक रेडॉक्स अभिक्रिया। I think आपको बात समझ में आ गई होगी। जो दूसरी अभिक्रिया है उसका नाम है अंतः अणुक रेडॉक्स अभिक्रिया। इसका जस्ट उल्टा कर दो, अंतः अणुक मतलब एक ही अणु में, एक ही अणु में ऑक्सीकरण भी होगा और अपचयन भी होगा। डेफिनेशन पढ़ना एक बार।
अभिक्रिया में यदि एक स्पीशीज में ऑक्सीकरण व अपचयन संपन्न होता है, मतलब यहाँ पर स्पीशीज दो नहीं है, यहाँ पर स्पीशीज एक ही है और एक ही स्पीशीज में ऑक्सीकरण भी होगा और अपचयन भी होगा, इस अभिक्रिया को हम क्या बोलने वाले हैं बेटा? अंतः अणुक रिडॉक्स अभिक्रिया। तो यहाँ पर जो अभिकारक है मुझे बताइए वो एक स्पीशीज होगा या दो स्पीशीज होंगे? केवल यहाँ पर एक ही स्पीशीज हो सकता है। जैसे कि KClO3 में अगर KClO3 परिवर्तित हुआ KCl plus O2 में, KClO3 परिवर्तित हुआ KCl plus O2 में, अगर आप यहाँ क्लोरीन की ऑक्सीकरण अवस्था निकालेंगे तो वो बेटा प्लस फाइव आएगा। कैसे निकालेंगे? पोटेशियम का प्लस वन, क्लोरीन का एक्स, ऑक्सीजन का माइनस दो। अगर आप सॉल्व करेंगे तो क्लोरीन का ऑक्सीकरण अवस्था कितना आएगा? प्लस फाइव। और वो जो प्लस फाइव ऑक्सीकरण अवस्था है वो KCl में क्लोराइड मतलब Cl minus में परिवर्तित हुआ, क्लोरीन में प्लस फाइव ऑक्सीकरण अवस्था माइनस में परिवर्तित हुई, मतलब यहाँ क्लोरीन का क्या हुआ? अपचयन हुआ। क्लियर है? जब KClO3 में ऑक्सीजन की मैं बात कर रहा हूँ तो ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था बेटा माइनस टू है और वह मुक्त अवस्था में परिवर्तित हो गया, जिसकी ऑक्सीकरण अवस्था कितनी होती है? जीरो, मतलब ऑक्सीजन माइनस टू से कहां गया? जीरो, यानी कि ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ गई, ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ गई मतलब ऑक्सीजन का यहां ऑक्सीकरण हो गया। तो रिजल्ट क्या है? इस अभिक्रिया को हम अंतरा अणुक ना बोल करके इसे हम बोलने वाले हैं अंतः अणुक, जिसमें एक ही स्पीशीज में, एक ही स्पीशीज में दो अलग अलग तत्वों का क्या हुआ बेटा? ऑक्सीकरण भी और अपचयन भी हुआ। क्लियर है? जो तीसरे प्रकार की अभिक्रिया है उसका नाम है विषमीकरण अभिक्रिया। इंग्लिश में हम इसे बोलते हैं डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। बेटा इसका आपको हिंदी में भी याद रखना चाहिए और इंग्लिश में भी याद रखना चाहिए। कई बार एग्जामिनर जो है वो हिंदी में ही डिसप्रोपोर्शनेशन लिख देता है, तो हमें इसका नाम दोनों में ही याद करना चाहिए। क्या होता है ये विषमीकरण अभिक्रिया, समझना एक बार डेफिनेशन पढ़ रहा हूं मैं। अभिक्रिया में यदि एक स्पीशीज में एक तत्व, एक स्पीशीज में एक तत्व समान ऑक्सीकृत अवस्था से ऑक्सीकृत व अपचयित होता है तो अभिक्रिया विषमीकरण अभिक्रिया कहलाती है। दोबारा सुनना, इसको मैं वापस पढ़ रहा हूं, इंटरेस्टिंग और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है। अभिक्रिया में यदि एक स्पीशीज, मतलब यहाँ पर भी दो स्पीशीज नहीं है, यहाँ पर भी एक ही स्पीशीज है, एक स्पीशीज में एक तत्व समान ऑक्सीकृत अवस्था से ऑक्सीकृत भी होगा और अपचयित भी होगा। यहाँ पर जो नई बात है वो क्या है बेटा? एक तत्व ही होगा, मतलब यहाँ पर स्पीशीज भी एक ही है और तत्व भी एक ही है। एक ही स्पीशीज के एक ही तत्व का ऑक्सीकरण भी होगा और अपचयन भी होगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे H2O2 परिवर्तित हुआ H2O plus O2 में, H two O two मतलब हाइड्रोजन परऑक्साइड परिवर्तित हुआ H2O और O2 में। हाइड्रोजन परऑक्साइड में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था आप जानते हैं कितना होता है बेटा, माइनस वन। H2O में ऑक्सीजन का ऑक्सीकरण अवस्था होता है माइनस टू, क्योंकि ये मुक्त अवस्था में है तो इसका कितना होगा जीरो। मतलब जो H2O2 है, मतलब एक ही स्पीशीज में एक ही तत्व है, ऑक्सीजन ही है, उसका अपचयन भी हुआ और उसका ऑक्सीकरण भी हुआ, इसे हम बोलते हैं विषमीकरण अभिक्रिया। तो बेटा यहां पर हमने तीन प्रकार की अभिक्रियाओं की बात की। अगर मैं पहले अभिक्रिया की बात करूंगा, अंतराणुक अभिक्रिया। अंतराणुक नाम से समझ में आ रहा है दो अलग-अलग अणु होंगे। बात आती है अंतःअणुक। अब समझना, अंतःअणुक में अणु तो एक ही है, स्पीशीज तो एक ही है, लेकिन तत्व क्या है बेटा, विभिन्न है। तत्व क्या है, विभिन्न है। मतलब एक ही स्पीशीज के दो अलग-अलग तत्वों का क्या होगा, ऑक्सीकरण और अपचयन। लेकिन एक ही स्पीशीज के अगर समान तत्व का ऑक्सीकरण भी हो जाए, अपचयन भी हो जाए, उसे हम क्या बोलेंगे बेटा, विषमीकरण अभिक्रिया। इस अभिक्रिया में ऑक्सीजन माइनस वन से कहां गया, माइनस टू, माइनस वन से कहां गया, जीरो। मतलब वह समान ऑक्सीकरण अवस्था से ऑक्सीकृत भी हुआ और अपचयित भी हुआ। अभिक्रिया को हमने नाम दिया विषमीकरण। क्लियर है वाली बात? मैं इस बात को वापस लास्ट में समझा रहा हूं कि एक है अंतराणुक, दो अलग-अलग अणु होंगे। अंतःअणुक हो या विषमीकरण हो, दोनों में अणु तो एक ही है, स्पीशीज तो एक ही है, अंतर क्या है? इस अभिक्रिया में दो विभिन्न तत्वों का ऑक्सीकरण और अपचयन होगा। यहां पर एक ही तत्व का ऑक्सीकरण भी होगा और अपचयन भी होगा। I think आपको बात समझ में आ गई होगी ये। चलिए इस पर एक क्वेश्चन हमें सॉल्व करने हैं। यहाँ पर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि निम्न में से एक रिडॉक्स अभिक्रिया है, मतलब हमें चार ऑप्शन दिए हैं और चारों में से हमें वह अभिक्रिया पहचाननी है जो एक रिडॉक्स अभिक्रिया है। बेटा हम जानते हैं कि रिडॉक्स अभिक्रिया में ऑक्सीकरण भी होना चाहिए और अपचयन भी होना चाहिए। ऑक्सीकरण का मतलब ऑक्सीकरण अंक का बढ़ना और अपचयन का मतलब ऑक्सीकरण अंक का कम होना। लेकिन ऑक्सीकरण अंक को पहले हमें कैलकुलेट करना होगा, तभी तो हम पहचान पाएंगे कि कब ऑक्सीकरण अंक बढ़ा और कब ऑक्सीकरण अंक कम हुआ। चलिए अगर पहली रिएक्शन की मैं बात करता हूं तो पहली रिएक्शन में यदि मैं हाइड्रोजन का ऑक्सीकरण अंक निकालूंगा कितना आएगा बेटा, प्लस वन। हाइड्रोजन का अगर आप यहां पर ऑक्सीकरण अंक निकालेंगे तो कितना आएगा, प्लस वन, मतलब हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण अंक में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। सल्फर की जहां तक बात है तो सल्फ्यूरिक अम्ल में सल्फर की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस सिक्स होती है। अगर यहां पर आप सल्फर की ऑक्सीकरण अवस्था निकालेंगे तो भी कितनी आएगी, प्लस सिक्स। बहुत इजीली आप एक्स मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। और मैं तो कहता हूं कि इसको जरूरत ही नहीं है, क्योंकि यहां पर जो सल्फर है वह सल्फेट आयन के रूप में है, उसी प्रकार से यहां पर भी सल्फर सल्फेट आयन के रूप में है। That means यहां पर सल्फर की ऑक्सीकरण अवस्था बदलने वाली नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑक्सीजन माइनस टू पर है, यहां पर भी माइनस टू पर है, माइनस टू पर है और माइनस टू पर है, मतलब ऑक्सीजन की भी ऑक्सीकरण अवस्था परिवर्तित नहीं हुई।
अगर हम सोडियम की बात करें, क्योंकि सोडियम संयुक्त अवस्था में है, यौगिक अवस्था में है, सोडियम की ऑक्सीकरण अवस्था हमेशा कितना होगा बेटा? प्लस वन, यहाँ पर भी कितना है? प्लस वन। मतलब यदि हम किसी भी तत्व को यहाँ पर देखें तो ना तो किसी का ऑक्सीकरण हुआ, नहीं किसी का अपचयन हुआ, मतलब ये एक रेडॉक्स अभिक्रिया नहीं है। सेकंड ऑप्शन चेक करते हैं। अगर मैं, अ, सेकंड ऑप्शन के लिए चेक करता हूं तो सिल्वर, एजी, सिल्वर की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस वन है, और अगर आप यहां पर सिल्वर की ऑक्सीकरण अवस्था निकालोगे तो ये भी कितना आएगा बेटा? प्लस वन ही आएगा। नाइट्रोजन की यदि आप ऑक्सीकरण अवस्था निकालेंगे तो यहाँ पर प्लस फाइव आएगा, और यहाँ पर भी कितना आने वाला है यार? प्लस फाइव ही आने वाला है। आप चेक कर सकते हैं, बहुत इजीली एक्स मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था यहाँ माइनस टू आएगा और ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था यहाँ माइनस टू आएगा। Sodium plus one, sodium plus one, यहाँ पर क्लोरीन माइनस वन पर है, यहाँ पर भी क्लोरीन माइनस वन पर है, तो मतलब किसी भी तत्व की यहाँ पर भी ऑक्सीकरण अवस्था परिवर्तित नहीं हो रही, ये भी रेडॉक्स अभिक्रिया नहीं है। थर्ड अभिक्रिया को अगर हम चेक करें तो यहाँ पर कैल्शियम प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था पर है, यहाँ पर भी प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था पर है। और क्यों है ये प्लस टू पर? क्योंकि कैल्शियम सेकंड ग्रुप का तत्व है, उसकी ऑक्सीकरण अवस्था संयुक्त अवस्था में हमेशा कितनी होती है बेटा? प्लस टू होती है। कार्बन की अगर आप ऑक्सीकरण अवस्था यहां निकालेंगे तो वो प्लस फोर आएगा, कार्बन का यहां पर भी कितना आएगा बेटा? प्लस फोर ही आएगा, मतलब चेंज नहीं हुआ। Oxygen minus two, minus two, minus two, मतलब ये भी ऑक्स-, अ, एक रेडॉक्स अभिक्रिया नहीं है। लेकिन अगर आप फोर्थ ऑप्शन को चेक करें, देखिए फोर्थ ऑप्शन में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मुक्त अवस्था में है, मतलब ऑक्सीकरण अवस्था जीरो और जीरो है। अगर आप एच टू ओ में देखेंगे तो हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस वन आएगा। क्यों आएगा प्लस वन? क्योंकि वो अधातु से जुड़ा हुआ है। धातु से अगर जुड़ा हुआ होता तो क्या आता? माइनस वन। अधातु से जुड़ा हुआ है मतलब क्या आएगा? प्लस वन, और ऑक्सीजन यहां पर माइनस टू ऑक्सीकरण अवस्था में है। यानी कि हुआ क्या? हुआ ये, यहां पर हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ गई, ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था कम हो गई, मतलब ये जो अभिक्रिया है ये एक रेडॉक्स अभिक्रिया है। क्लियर है वाली बात? इस अभिक्रिया में हाइड्रोजन का ऑक्सीकरण हुआ, ऑक्सीजन का अपचयन हुआ। ऑक्सीकरण अंक का बढ़ना ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण अंक का कम होना क्या होगा? अपचयन। क्लियर है? तो आंसर तो आ गया। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, ये जो अभिक्रिया है ये कौन से प्रकार की रेडॉक्स अभिक्रिया है? अंतराणुक, अंतःअणुक या विषमीकरण? ये जो अभिक्रिया है ये पहले प्रकार की रेडॉक्स अभिक्रिया है, मतलब ये एक अंतराणुक रेडॉक्स अभिक्रिया है। क्यों कह रहा हूं मैं इसे अंतराणुक रेडॉक्स अभिक्रिया? क्योंकि यहां पर दो अलग-अलग स्पीशीज में से एक में तो ऑक्सीकरण हुआ और एक में अपचयन हुआ, मतलब ये अंतराणुक रेडॉक्स अभिक्रिया का उदाहरण है। आ रही है बात समझ में? ना तो ये अंतःअणुक है, न ही ये विषमीकरण है, ये अंतराणुक रेडॉक्स अभिक्रिया है। क्लियर है? अच्छा, एक छोटा सा पॉइंट और आप यहां याद कर सकते हैं। पॉइंट वो है कि ये जो रे-, अ, अभिक्रिया है, जो फर्स्ट अभिक्रिया की बात करें, ये फर्स्ट अभिक्रिया एक उदासीनीकरण अभिक्रिया है। कौन सी अभिक्रिया है बेटा? उदासीनीकरण अभिक्रिया है। और उदासीनीकरण अभिक्रिया कभी भी रिडॉक्स अभिक्रिया नहीं होती। आप इस सेंटेंस को याद कर सकते हैं।
कोई भी उदासीनीकरण अभिक्रिया हो जिसमें अम्ल व क्षार अभिक्रिया करके लवण व जल अगर बनाते हैं तो कभी भी उदासीनीकरण अभिक्रिया रिडॉक्स अभिक्रिया नहीं होती। मतलब फ्यूचर में अगर आपको कोई ऑप्शन में रिडॉक्स अगर कोई ऑप्शन में उदासीनीकरण अभिक्रिया दिख जाए तो आप बिना ऑक्सीकरण अवस्था निकाले ही उसके बारे में कमेंट कर सकते हैं क्या कि वो रेडॉक्स अभिक्रिया नहीं होगी। क्लियर है? चलिए सेकंड क्वेश्चन पर जाते हैं। सेकंड क्वेश्चन में एक अभिक्रिया हमें दी है और पूछा है कि किसका अपचयन हुआ, किसका ऑक्सीकरण हुआ, इस तरह की बातें पूछी जा रही है। बेटा ऑक्सीकरण या अपचयन तो हम तब बता पाएंगे तब जब हम सभी का ऑक्सीकरण अंक निकालेंगे। चेक करते हैं, लिथियम और नाइट्रोजन मुक्त अवस्था में है, ऑक्सीकरण अंक जीरो और जीरो है, है बिल्कुल जीरो और जीरो। लिथियम क्योंकि फर्स्ट ग्रुप का है, अगर संयुक्त अवस्था में होगा तो प्लस वन ऑक्सीकरण अवस्था, और जब नाइट्रोजन का निकालोगे तो यहां पर माइनस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था आएगी। मतलब हुआ क्या? हुआ ये कि लिथियम का ऑक्सीकरण हुआ और नाइट्रोजन का अपचयन हुआ। अगर लिथियम का ऑक्सीकरण हुआ, नाइट्रोजन का अपचयन हुआ, कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है? चलिए चेक करते हैं। पहला ऑप्शन है कि लिथियम अपचयित हुआ, गलत। लिथियम का क्या हो रहा है यहां पर? ऑक्सीकरण हो रहा है। कौन सा ऑप्शन सही होगा बेटा? सेकंड ऑप्शन, लिथियम का ऑक्सीकरण हो रहा है, लिथियम ऑक्सीकृत हो रहा है। क्लियर है? अगर मैं थर्ड ऑप्शन को चेक करता हूं, थर्ड ऑप्शन में लिखा हुआ है कि नाइट्रोजन ऑक्सीकृत हुआ। बेटा नाइट्रोजन ऑक्सीकृत हुआ या अपचयित हुआ? अपचयित हुआ, यानी कि थर्ड ऑप्शन भी गलत है। फोर्थ ऑप्शन क्या लिखा हुआ है? लिथियम ऑक्सीकारक है। बेटा लिथियम ऑक्सीकारक होता है या अपचायक होता है? इस अभिक्रिया में लिथियम जो है वह अपचायक की भांति व्यवहार कर रहा है, क्योंकि खुद का क्या हो रहा है? ऑक्सीकरण। अरे जिसका ऑक्सीकरण होगा वह अपचायक होगा, यानी कि फोर्थ ऑप्शन भी क्या है? गलत। तो आंसर कौन सा मैच हो रहा है बेटा? Second option. चाहे फर्स्ट क्वेश्चन हो चाहे सेकंड क्वेश्चन हो, किसी भी क्वेश्चन में हमें अगर आ, किसी का अपचयन, किसी का ऑक्सीकरण के बारे में कमेंट अगर करना है तो सबसे पहला काम बेटा हमें क्या करना पड़ेगा? ऑक्सीकरण अंक निकालना पड़ेगा, और वही हमने इन दोनों क्वेश्चन में किया। क्लियर है? अगला क्वेश्चन में कुछ इस प्रकार का ही है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि H two O two plus A G two O gives A G plus H two O plus O two. अभिक्रिया में किसका ऑक्सीकरण हुआ, किसका अपचयन हुआ, इस प्रकार की बातें की जा रही है। बेटा ये जो क्वेश्चन है ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस पर बहुत ध्यान से समझना चीजों को। मैं क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले थोड़ा आपको H2O2 के बारे में समझाऊंगा। H2O2 पर हम चलिए फोकस करते हैं। H2O2 का नाम होता है बेटा हाइड्रोजन पेरोक्साइड, हाइड्रोजन पेरोक्साइड। और इस हाइड्रोजन पेरोक्साइड में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था माइनस वन है। ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था माइनस वन है, मतलब ये एक मध्यवर्ती ऑक्सीकरण अवस्था है, ना तो ये अधिकतम है न ही ये न्यूनतम है, यानी कि इसका ऑक्सीकरण भी हो सकता है और इसका अपचयन भी हो सकता है। बात समझ में आ रही है? मैं कहना ही चाहता हूं कि H2O2 में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था मध्यवर्ती है, ये कम होकर के माइनस टू पर भी रह सकता है और ये बढ़ के जीरो पर भी रह सकता है। कहने का मतलब इसका ऑक्सीकरण भी संभव है और इसका अपचयन भी संभव है। मान लीजिए कि H2O2 परिवर्तित हुआ H2O में, किसमें परिवर्तित हुआ बेटा? H2O में। अगर H2O2 H2O में परिवर्तित होगा तो ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था क्या हुआ यहाँ पर? माइनस टू। अगर ऑक्सीजन माइनस वन से माइनस टू पर गया तो इस केस में बेटा ये क्या हो गया है? अपचयित हुआ। मैं कहना ही चाहता हूं कि यदि H2O2 H2O में परिवर्तित होगा तो उसका क्या होगा? अपचयन। लेकिन मान लीजिए कि H2O2 oxygen में परिवर्तित हुआ, किसमें परिवर्तित हुआ बेटा? ऑक्सीजन में, जहां ऑक्सीजन मुक्त अवस्था में है, ऑक्सीकरण अवस्था कितना है यार? जीरो। अगर माइनस वन से वो जीरो पर गया, मतलब इस केस में वो क्या हुआ बेटा? ऑक्सीकृत हुआ। पॉइंट इतना सा है कि यार H2O2 का ऑक्सीकरण भी हो सकता है और अपचयन भी हो सकता है। अगर ऑक्सीकरण होगा तो ऑक्सीजन बनेगा, अगर अपचयन होगा तो H2O बनेगा। क्लियर है वाली बात? रटनी नहीं है हमें, बस समझनी है, केवल एक फील्ड डेवलप करना है इस चीज का। क्या पॉइंट है कि H2O2 का अगर ऑक्सीकरण होगा तो O2 बनेगा, H2O2 का अपचयन होगा तो H2O बनेगा। चलिए इस चीज को मैं इस क्वेश्चन में यूज करूंगा। क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि H2O2 Ag2O से अभिक्रिया करके ये बना रहा है, तो H2O2 ऑक्सीकारक है, अपचायक है, ऑक्सीकृत हुआ, अपचयित हुआ, मतलब हमें कमेंट करना है किसका ऑक्सीकरण हुआ और किसका अपचयन हुआ, चेक करते हैं। बेटा एक प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन में। प्रॉब्लम यह है कि H2O2 यहां, यहां अभिक्रिया करके उत्पाद में हमें H2O भी मिल रहा है और O2 भी मिल रहा है। अरे इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम क्या है कि उत्पाद में हमें H2O भी मिला और O2 भी मिला। अगर H2O भी मिलेगा O2 भी मिलेगा तो हमें पता ही नहीं लग पाएगा कि उसका ऑक्सीकरण हुआ या अपचयन हुआ। कहना चाहता हूं कि जब भी H2O2 लिखा होता है, इसको सॉल्व करने का बेस्ट तरीका यह है कि इसके बगल वाले को देखो, इसके बगल में कौन है बेटा? Ag2O, और इस पर कमेंट करो। Ag2O परिवर्तित किसमें हुआ बेटा? Ag में परिवर्तित हुआ। अगर Ag2O Ag में परिवर्तित हुआ तो ऑक्सीकरण अंक बढ़ गया या कम हो गया? यहां इस Ag2O में सिल्वर का ऑक्सीकरण अंक प्लस वन है और यहां पर सिल्वर का ऑक्सीकरण अंक कितना है बेटा? जीरो। अगर ऑक्सीकरण अंक कम हो गया यानी कि Ag2O का क्या हुआ? अपचयन। मैं कह सकता हूं इस अभिक्रिया में, इस अभिक्रिया में AgO, Ag2O का क्या हो गया है? अपचयन, जबकि H2O2 का क्या हुआ बेटा? ऑक्सीकरण। क्लियर है ये वाली बात? अगर H2O2 का ऑक्सीकरण हुआ तो हाँ हम ये वाली अभिक्रिया बोलेंगे कि हाँ इस रिएक्शन में H2O2 किसमें परिवर्तित हुआ? O2 में। बात इतनी सी है कि यार H2O2 H2O में बदलेगा अपचयन, O2 में बदलेगा ऑक्सीकरण, लेकिन इस अभिक्रिया में तो क्योंकि दोनों ही मिल रहे थे तो हम कमेंट ही नहीं कर पा रहे थे। कमेंट करने के लिए हमने उसके बगल वाली स्पीशीज का सहारा लिया, Ag2O पर कमेंट किया, बहुत इजीली कमेंट कर सकते हैं। हाँ अगर Ag2O का अपचयन हुआ तो H2O2 का क्या हुआ बेटा? ऑक्सीकरण। अगर H2O2 का ऑक्सीकरण हुआ, कह सकता हूं यार H2O2 क्या होगा? अपचायक होगा।
अरे क्लियर हो रही है बात ये वाली? अगर मैं थर्ड ऑप्शन को देखता हूं तो Ag2O ऑक्सीकृत होता है, गलत, क्योंकि Ag2O का अभी मैंने कहा क्या हुआ, अपचयन हुआ। H2O2 अपचयित होता है, गलत। H2O2 का क्या हुआ है बेटा यहां पर, ऑक्सीकरण, यानी कि आंसर तो केवल कौन सा मैच हो रहा है, सेकंड ऑप्शन। आज के बाद क्वेश्चन में ध्यान देना, जब भी H2O2 लिखा होगा, अगर आप उसके बारे में कमेंट नहीं कर पा रहे हैं, बेस्ट तरीका है कि उसके बगल वाले पर कमेंट कर दो। अगर बगल वाला ऑक्सीकृत होगा तो ये अपचयित होगा, बगल वाला अपचयित होगा तो ये ऑक्सीकृत होगा। क्लियर है चीज?